कि है गाई is very good morning to all of you दोस्तों कैसे आप सभी लोग स्वागत है आप सभी लोग का इंडिया के नॉमबर वन इस्ट चैनल वाइफाइ स्टडी में वाइफाइ स्टडी में आउ वाइफाइ स्टडी इस पार वश्ट अब पर जांते हैं और मैं दीपक्ति रत्यानी एक भाफिर से लेकर हाजिर हूँ आपके लिए आर या पार हंड्रेट प्रसेंट शोर सेलेक्शन मौक टैस सुपर मौक टैस गाईस तो सभी लोग आ जाएंगे जल्दी से जुट जाएंगे वेरी कुट मार्निंग गुट मार्निंग टो आल अफ यू जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग को पता है कि SSE GD के 15 डेज क्रेज कोर्स की क्लास जो हैं चालू हो गए हैं तो दोपेर के साड़े बारा बज़े से ये क्लास चालू हो जाती है और शाम को चार बज़े अपनी रीजनिंग की क्लास होती है जिन बच्चों को नहीं पता है उनको सबसे पहले तो मैं इंपॉम कर क्लास बज़े है साथी साथ रोइट सर की क्लास दोस्तों 5 बज़े है तो सभी लोग बिल्कुल तैयार हो के शानदार तरीके से दोस्तों ठीक है इसको लेना चालू कर दो कल शानदार जबरदस मॉक्टेस हमने डिसकस किया था ठीक है तो कंप्रीट गाइडेंस के साथ में डुतों आप लोग को मिलती है फ्रपर प्लिस्ट क्लास् जिसको आप लोग जॉइन कर सकते सबस्त विय cuarto एक्सपर्ण के साथ में टाप निष्ट के साथ में आनिमिटिर एक्सिस के साथ में जब साल के साथ में दोस्तों आप लोगों को प्लस सब्सक्रिप्शन मिलता है और जिन बच्चों नहीं कि आना तो मैं उनको एक ही बात बोलूगा कि भाई जोइन कर लेना क्योंकि कल से ही बैच चालू हो रहा है बिल्कुल फ्रेश न्यू बैच आपका स्टार्ट होने जा रहा है था इसके अलावा दोस्तों बेनिफिट क्या है देखिए इसके अलावा बेनिफिट यह है कि आप लोग रात को नो बजे मेरे साथ में जुड़ते हैं शांदार मौकिस के अंदर जो की एक स्पेशल क्लास होती है अनकेडमी लर्निंग एप पर एक नौंबर से अपने ये सारे रात को नो बजे और दस बजे जैसे पहले चलती थी एक डेट साल से जो चल रही थी उन क्लासे से ठीक है भाई करें स्टार्ट पढ़ने वाला दोस्तों वो पढ़ेगा वो उससे यह मतलब नहीं कि वो बोर्ड पे पॉशन दिखें आपको तो सामने आपकी स्क्रीन पर दिखेंगे मेरी पोजिशन कोई सी भी हो जाहे मैं खड़े होके पढ़ा हूँ या मैं बेट के पढ़ा हूँ मैं पढ़ा वही रह ठीक है तो इसलिए आप ज्यादा सोचे ना और कोशन्स करते हूए आगे बढ़ें बस अगर आप यह सोच रहे हैं कि यह दिवाली है दिवाली की चुटियां चालो हो गई है आज धंतेरस से तो सबसे पहले तो भाई आपको वही विश कर देता हूँ भाई आपके परिवार में आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए आप लोग जीवन में हमेशा कुछ उत्ताफु डिसीजन्स हमें लेने पड़ते हैं चोटी चोटी खुशियों के चक्कर में अपनी उस बड़ी खुशी से दूर ना चले जाना जो आपका इंतजार कर रहे हैं और वह है जोब लगने के बाद की खुशी फाइनेंशली फ्रीडम की खुशी ठीक है आप है आप है all black are red all black are red ठीक है उसने बोला all pen are pencil, no pencil are black all black are red तो some pen being black is a possibility some pen being black कुछ pen का black होना possibility है जी नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा गाईस अगर आप pen को black के पास ले गए तो इसका मतलब आप pencil को भी black के पास ले जाएंगे जो भी साब साब मना कर रखता है all pencil can be pen क्या सारे pencil pen हो सकते हैं क्या जी हाँ, ये हो सकते है उसने पूछा है क्या सारे pen pencil हो सकते हैं क्या जी बिल्कुल हो सकते है अगर pen और pencil की boundary same कर दें pencil और pen की boundary एक ही कर दें तो सारे pen तो pencil हो सकते हैं सारे पैन क्या हो सकते हैं pencil हो सकते हैं सारे पैन क्या हो सकते हैं guys बिल्कुल pencil हो सकते हैं तें कि आप यही तो नहीं सोचते हैं can be word भी दोस्तों possibility को दर्शाता है तो यह बना लिया ना एक diagram हमने बना लिया आप second वाले को भी wrong कर रहे हैं और पता नहीं क्यों एक या दो या तीन चार के नहीं कम से कम यहां पर मोजू जित रहें बच्चे हैं उन में से 50% से ज़्यादा बच्चों के answer गलत आ रहे हैं वो second वाले को भी wrong कर रहे हैं वो यह नहीं देख रहे हैं कि क्या pencil सारे पैन हो सकते हैं क्या हो सारे बोल रहे हैं न क्या सारे pencil पैन हो सकते हैं क्या जी हां अगर boundary सेम हो जाए तो ऐसा हो सकता है तो answer दोस्तों second follow बनेगा यार आप सभी से request है कि सो समझ कर जवाब दें चलिए spirit बढ़ाईए some students are man some students are woman no man is woman no man is woman some students are not man वो बोल रहा है कुछ student ऐसे हैं जो man नहीं है बिल्कुल सही बोल रहा है यह देखी यह वाले student यह वाले student कभी भी man नहीं हो सकते हैं सारे student man हो सकते हैं पर यह वाले student जो woman का portion है यह कभी भी man नहीं हो सकते हैं आगे some student are not woman कुछ student ऐसे हैं जो woman नहीं है जी बिल्कुल यह बात भी बिल्कुल सही है कुछ इस्टूडेंट ऐसे हैं यह वाले स्टूडेंट जो कभी वोमेन नहीं हो सकते हैं क्योंकि वह मैंन का पॉर्शन है तो गाइस बहुत फॉल्व मेरे साथ से तो बहुत फॉलो होना चाहिए और शायद आपके साथ से भी चलिए बहुत बढ़िया यार आप लोग के कमेंट्स देखकर आप लोग की एक्साइटमेंट को देखकर बड़ा ही आनंद सानुब हो रहा है जली बनाइए रहा है वेरी वेरी इंपोर्टेंट बहुत ही इंपोर्टेंट बनाइए गाइस इस कोशन को बनाइए शंकला में लुक्त पदु को ग्याद करना है देखिए इसको आप बना सकते हैं रूट 81 प्लस 13 प्लस मत करिया मुल्टिप्लाई गर्वी रूट 81 मुल्टिप्लाई थर्टें 9 मुल्टिप्लाई थर्टें 117 रूट 341 मुल्टिप्लाई by 5 इंट इंट 5 विचाण मन root x equal to 16 x likewise एक्सिक्वल टू क्या दोसोचपन क्या क्या बात है यार सलूट है दोस्तों आप लोग के जौश और जुनून को फड़ा वड़ से चल्दी से बनाएंगे तावड तोड जवाब दीजिएगा के गटर देन एक गटर देन सी यह आपको दे रखा अल्रेड़ी अब के से बड़ा कोन है ए है के से बड़ा ए है भाई डी और बी बराबर है और के जो है ना के इससे भी बड़ा है के किससे बड़ा है भाई के टी और बी से बड़ा है के डी और बी से बड़ा है ए और सी से भी बड़ा है के तो यह ब्रेक पॉइंट हो गया न एक तरीके से यह ब्रेक पॉइंट हो गया तो डी का ए से तो कोई रिलेशन मनेगा ही नी जी बिल्कुल ए वड़ा है सी से सेकंड फोलो सेकंड इस दी करेक्ट आंसर एक दो तीन चार पांच चे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदर सोला सोला लेटर हैं गाइस सोला लेटर में किसका डिवाइड होगा सोला में दो का डिवाइड होगा सोला में चार का डिवाइड होगा सोला में आठ का डिवाइड होगा चार चार में डिवाइड कर देंगे इसको पोर पोर में डिवाइड कर देंगे यह बनेगा I, J, K, L I, K, J, L या उल्टा बन सकता है L, K, J, I L, K, J, I I, J, K, L L, K, J, I तो फिर या आई, J, K, L या इसका मतलब इसको सही कर लाना थोड़ा सा एक काम करना इसको थोड़ा सा आप लोगों को सही करना पड़ेगा सपोस करिए यह यहाँ पर देखीगा इसको I, J, K, L तो या आई है इसका मतलब पर लिखावा तो उल्टा है यार L, K, J, I हाँ L, K, J, I बन रहा है ऐसा लग रहा है फिर I, J, K, L अचा इसको सही करना L, J, K, I L, J, K, I L, J, K, I I, J, K, L L, K, J, I I, J, K, L L, K, J, I L, K, J, I ठीक है तो चलिए गाईस या I है हमारा आंसर क्या बनेगा I, L I, J L, J I, L, I, J I, L, I, J L, J B option इसे करेगा टीक है एक बार सीधा एक बार उलता एक बार उलता वाला concept चल रहा है चलिएगा दोस्तों यहाँ पर दे रहा है दो भाई बेन स्कूल जाने के लिए घर से निकलते हैं भाविक दो किलो मेटर उत्तर की तरप जाता है भाई के लिए बोल रहा है और फिर D.A.M. rotas जाता है कि इस्कूल पहुंच गया पर यहां पहुंच गया वह अपने स्कूल संजना 3 किलो मेटर पच्चिम में जाती है उर फिर 5 किलो मेटर दीखे। दो भाई बैन ने स्कुल जाने के लिए घर से निकलते हैं। भाविक के लिए भाविक घर निकलते हैं भाविक के लिए कि पहले भाविक तो यहा पोच गया। दो गया उत्तर पे फिर 1 km संजना तीन किलो मेटरником पक्षीं में जाती हैं यह लो, चार किलोमेटर गई है और चलने के बाद अब वो अपने स्कूल पहुंचती है संजना अपने स्कूल पहुंच गई यह भाविक का स्कूल यह संजना का स्कूल तो कितना दूर है बताओ संजना का स्कूल किस दिशा में भाई संजना का स्कूल किस दिशा में? संजना का स्कूल किस दिशा में? भाविक के स्कूल के दिशा में? भाविक के स्कूल के संदर्ब में संजना का स्कूल किस दिशा में है? पाँच और दो साथ साथ किलोमेटर साउट है न? सेवन किलोमेटर साउट बी ऑप्षिन इस दी करेक्ट एंसे चली बनाइए दोस्तों xy के पूरू में यह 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 आयरा एक से xy के पूरू में है अब यह लाइन आपको अपतो याद हो गई होगी कि तीन लोग दे रखें तो जो के बाद वाला सेंटेंस हमेशा जो के जस्त पहले वाले के लिए कहा आगे यानि वाइख फुद जेड के उतर में हैं 5 बशेय के पूर्व के य客े में से कौन सी दिशा में मैं बी की का है यह नीचे तो सौन यह झाल सी उप सभी ह। इस silदीक्शन होगी साल o पूरते हैं अगी राइसानि पूलिस का पेर होए सारी इसका अपने मट्स का पेपर हुआ प्रशना है इससे पहले पूल सक पहे तो इसके आदर भी दोस्तों आप लोग जानते हैं सान्दा जान्दा दो क Linda के प्रशना है लोग THE प्राकतिक संसादनों को नश्ट करते हैं यहां पर जिस लेंड पर लगाओगे उस लेंड पर अब कुछ नहीं हो सकता अगर उद्योग बिठा दिया तो उसके आसपस के एरिया को खाली करवाना पड़ेगा क्योंकि सबी प्राकतिक संसादन संसादन होते हैं ऑल नेचरल रिसोर्स का यहां आपर यहां बहुत को आज गल खत्म होगा क्यों सही हैं कैज ह्य है सूरज की रोशनी आड़िये कल हम घौ हो कि कि वह भी एक चाहिए तो बहुत है तो भाई वुटर भी तो देरे दिरे कम होता जा रहा है कोई से भी नेचिवर to लेलो आप पेट्रोलियम है तो पेट्रोलियम का यूज हम करते जा रहे हैं तो देरे-देरे कतम होते जाएंगे और एक बार ऐसे आएगा कि बिल्कुल खतम हो जाएंगे इसमें गलत के अभी प्रागति संसादन होते हैं अब बोल रहा है न उद्ध्योग न पर्यावरण का प्रॉशन हो रहा है कि उद्ध्योग नी हो गहें तो प्रॉशन भी नहीं होगा तो यूज करते हो भाई आप वीकल्स वगेरा यूज करते हो बहुत सारे ऐसे चीज़े य या और भी बहुत बाकी चीज़ों में तो यह बात कहिए न उद्योग न पर्यावन प्रदूशन यह वाली बात तो बिल्कुल गलत है आंसर पहला ही सही बनेगा कौन सा बनेगा only first follow बनेगा इसलिए कहता हूं सोच समझ के और आराम से करें शहरी भष्ट करमचारी गाद करने आप शहरी रूलर पिपल से तो मतलब यह नहीं शहर के लोग चाहिए अर्बन पिपल चाहिए पर करप्ट पिपल चाहिए और करमचारी चाहिए यानि कि ट्राइंगल आयत और उन सबका कौन यह पॉर्शन बनेगा और इसके अंदर नाइन इसको अगर आप पूरा करें फड़ाफट से तो एक ऐसा बनेगा यह देखिए आप आपको कॉस्टिंस के अंदर यह फिगर्स दे रखें और आपको यह बताना है कि कौन सा फिगर आप लुग बना सकते हैं कौन सी चीज है जिसको आप लुग बना सकते हैं यह आपसे बोला जाए कि बना सकते हैं यह देखिए बी ऑप्शन को मना सकते हैं सी और सी डी और ए में तो यह यह लाइन बहुत ही पत्ली है यह देखो कितनी पत्ली लाइन है अब खुद देखें के आर की इकलोती पुत्री है के आर की इकलोती पुत्री है के पी की माह हैं के आर की पुत्री है एम वी का पुत्रे पी आर की पुत्री है और एसम का दादा है एसम का कौन है दादा वी के का भाई है अच्छा वी के का भाई है जो एन से विवाई थे ओके वी के का भाई है जो एन से विवाई थे के एन से विवाई थे हैं के किस से विवाई थे के एन से विवाई थे ये लो ये बन गया इस्ट्रुक्चर ये लो भाई है कि एक लोता पुत्र यह ले लो कि dh Preserve लेकल चेट पुत्र पूत्र Приap ingra के प की पाहिए ए एक लोता पुत्र यह स्म का जाए है ईल जो एन से इसे वीवायत है यह बन गया structure तो पी वी से किस प्रकार संबन देते पी वी की भतीजी हो जाएगी पी वी की कौन हो जाएगी भतीजी पी जो है वो वी की कौन हो जाएगी गाइज भतीजी हो जाएगी चलेगा next अगला question करिए इसको क्या लोजिक लगाएंगे क्या लोज बेखिए गाएगी झाल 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 बनाइए गाईज 149 आंसर आ रहा है लोजिक बताई पड़ापड से गाईज लोजिक बताईं लोजिक कौन बताईगा 149 आप आंसर दे वे बहुत अच्छी बात है पर लोजिक बताईए आप मुझे यहाप लोजिक कौन बताईगा भई देखो इदर इंटू दो अगर आप करेंगे माइनस तीन करेंगे तो 149 आएगा बिल्कुल सीज़ा होगी 149 इंटू टू करेंगे अगर आप ठीक है 149 इंटू टू करेंगे तो 298 माइनस 6 292 आगे 292 इंटू टू अगर आप करते हैं 16 कम हो जाएगा 300 300 600 600 में से 16 चला गया अगर 600 में से 16 चला गया तो 500 चौरिया सी 500 चौरिया सी माइनस बाला 572 572 इंटू माइनस 24 1120 आज ऐसी सीरीज आगे चला गया तो विल्कुल 149 इस दी करेक्ट आंसर डबल होता जा रहा है 3 का डबल चेंगे 6 का डबल बारा 12 का डबल चोईस इस तरीके की चीज़े चला दी है लगाई का बना इस चल्दी से बनाएंगे पीछे से चेक करेंगे ए के लिए चेक करो 99, 55, 88, 66 A के लिए 58, 65 D option वनेगा क्योंकि ये 22 से ये सिर्फ 90 विद्यारतियों की कक्षा में लड़के और लड़कियों का अनुपात दे रखा है 2 अनुपात एक भाई साहब 90 विद्यारतियों पहुत प्यारा प्रश्न है और इसमें लड़कियों और लड़कों का अनुपात दे रखा है girl और boy का ratio दे रखा है कितना two ratio one two ratio one का सीधा सा मतलब हो गया यानि कि 60 तो लड़किया है और 30 लड़किया है total हो गए 90 Ronnie एक लड़का है और परिक्षा में उस का इस्थान शीर्ष से 14 नमबर पर है Ronnie और उससे पहले लड़का है यह यह मेल है और इसमें से 10 लड़कियां उससे पहले है दस गल्स अगर पहले हो गई देखो रोनी खुद 14 नमबर पर है तो 13 लोग पहले आएगी तो 10 गल्स अल्रेड़ी दे रखी है तीन बॉइज आप ले लोगे total 13 लोग हो गए है यह उसने खुद ने दे दिया तो रोनी के बाद कितने लड़के है देखिये रोनी से पहले तीन लड़के और एक रोनी खुद 4 लड़के तो यहां तक हो गए अब total 30 लड़के हैं 30 लड़कों में से 4 लड़के चले जाएंगे 26 बोई बनेगा ना बाद में कितने आएंगे भाई 26 बोई हैं जो रोनी के बाद में हैं रमेश 37 से अमीर है लेकिन जया से जया रमेश से कम अमीर है यह लोई रमेश 37 से तो अमीर है लेकिन जया रमेश से कम अमीर है राम जया से कम अमीर है यह रमेश और यह भी है रमेश राम जया से कम अमीर है राम जया से कम अमीर है लेकिन सतीस से अधिक अमीर है राम जया से कम अमीर है लेकिन सतीस से अधिक अमीर है किन्तु रमेज जितना अमीर नहीं है ठीक है राम जया से कम अमीर है लेकिन 37 से अधिक अमीर है किन्तु रमेश जितना अमीर नहीं है उपे सी राते हैं रमेश तो सबसे याद अमीर है यहां पर रमेश नवीन से कम अमीर है यह लो रमेश नवीन से कम अमीर है भाई सब तो इन सब में सबसे अधिक अमीर कौन हो गया नवीन हो गया फिर तो इस हिसाफ से तो नवीन सबसे अधिक अमीर हो गया भाई इस हिसाफ से तो यह सबसे अधिक अमीर हो गया नमीन चलिएगा दूस्तों स्वादेशी कच्चे तेल के उत्पादन की तुलना में घरेलू मांग तेजी से बढ रही है घरेलू मतलब हम जितना तेल उत्पादित कर रहे हैं, उससे ज़्यादा तो हमारी डिमांड है कि हमें घर में ही भाई साब घरेलू मांग तेजी से बढ़ रही है, जैसे जैसे स्वदेशी कच्चे तेल की उत्पादन की तुलना में घरेलू मांग तेजी से बढ़ रही है, जितना तेल हमें चाहिए उतना तेल हमारे पास ह revenue तो कच्चे तेल का का आयात करでも कंतेलों को कम केला जा चाहिए मेरे साबसे तो साथ आई लोकार केश कर यू या तो आप अपनी घरेलू हमांग को कम कर लो या फिर आप तेल को बहार से मंगाओ अगर आप खुद की जरुरते पूरी नहीं हो रही तो आप बहार से मंगाओ यही तो सोच की बात है कि आप कितना सोच पाते हो आइदर और का केज बनेगा यह अमेजिंग कोशन था एक शांदार प्रशन आप खुद सोच के देखें आपको खुद को तेल की जरुरत है तो या तो तेल आप बहार से मंगाओ या फिर आपको जितनी जरुवत है उतना आप यूज ना करो, कम यूज करो कोई घड़ी 44 सेकिंड में 12 बार बसती है तो घड़ी कितने समय में 8 बार बजेगी वाह, क्या बात है यानि घड़ी को 12 बार बजने में 44 सेकिंड का समय लगता है और आप लोग भली बाती जातनते हो कि जब घड़ी पहली बार बसती है तो उसको बजने में कोई समय नहीं लगता है उसके बाद जो बसता है उसके लिए समय लगता है घड़ी 12 बार बजने में 44 सेकिंड का समय लगा रही इसका मतलब है कि पहली बार बजने में घड़ी को कोई समय नहीं लग रहा ठीक है अब देखिए आप यानि घड़ी को 11 बार बजने में 44 सेकंड का समय लग रहा है तो घड़ी एक बार बजने में कितने सेकंड का समय लगेगा घड़ी को एक बार बजने में 4 सेकंड का समय लगेगा अब जब घड़ी को एक बार बजने में 4 सेकंड का समय लगेगा तो 8 बार बजने में घड़ी कितना समय लेगी अगर 8 बार का भी निकालना है आपको तो पहली बार बजने में तो इसमें भी 0 सेकंड लगेंगे ना तो इसको उटाना पड़ेगा सही है नहीं पहली बार जब घड़ी बज़ी होगी तब तो जीरो सेकिन लगे होंगे हैं तो आठ बार बजने में कितना समय लेगी यानि निकालना आपको साथ बार के लिए एक बार बजने में चार सेकिन तो साथ बार बजने साथ चोग 28 पर यह 28 किसके लिए आया यह 28 आया आठ बार के लिए कि आठ बार बजने में 28 सेकंड का समय लगते हैं यानि एक कम करके सोल करते हैं यही कोशन की खाज को भारत में रुपिया चलता है तो बांगलादेश में चलता है भाई टका तो कि यहां कोंसी संग क्या अलग है कि अ कि इसषी बहुते करव और एब सकते पर इसको को α में इसको भी अपनेस कोइर बोल सकते abd कि इसको भी अपनीस कोइर सकते यह सकॉयर नहीं इस तक आट यह सकॉयर नहीं थी कि अट है करे मैं दॉमिनोज का कोड है 5981796 मनी का कोड है 89742 तो मॉमोज का कोड क्या आएगा M आएगा 8 पे O आएगा 9 पे पिर M आएगा 8 पे O आएगा 9 पे और S आएगा 6 पे 8 9 8 9 6 8 9 8 9 6 यह कोशन पादेगा भाइसर यह लिजिए भाइग करियर पार्मर खेत में काम करता है तो complementary अ मेंदेगर कहां पे काम करें उख-T हंच का जनम दिन सौंवार पांच जून को है समान वर्ष में तुशार का जनम दिन सब्ता के किस दिन होगा यदि तुशार का जनम दिन 11 दिसंबर को होता है ठीक है जून में होते हैं तीज दिन, तो पांस दू हडी गए, बचे कितने 25, July में 31 होते हैं, 28 62 3, अगस में 31 होते हैं, 28 62 3, September में 500, 32 63 Д touch? ग्यारा और दो, तेरा, तेरा और तीन, सोला, सोला और दो, अठारा, अठारा और तीन, एक्किस, एक्किस और तीन, 24, 24 और 25, 49, 49 तो 7 का मल्टीपल है, रिमेंडर जीरो बजेगा, तो मंडे में अगर आप जीरो जोड़ोगे, तो मंडी आएगा भाई साफिर तो, मंडी आगया आपका तो, आंसर, 49 को 7 से डिवाइड गया, तो 0 आगया, तो 0 एड़ करोगे, तो अभी मंडी आएगा, अक्षान दार मजा आगया भाई, प्रश्न के अंदर, चलिएगा, नेक्स, अगले प्रश्न की दरव आगे बढ़ेंगे, ये शेप आपको दे रखा है, एए उप्शन है, साथ वेक्ति हैं, उत्तर की और मुगर के एक पंग्ती में बैठें, एक बाई और केवल दो वेक्ति बैठें, एए और एफ के बीच केवल एक पंग्ती बैठें, एप और बी के बीच दो वेक्ति बैठें, एप और एक बीच में एक वेक्ति, एप और बी के बीच केवल दो वेक्ति बैठें, कि भी डी के बगल में बैटता है कि इजी के दाएं से दूसरे संपर अच्छा साथ लोग है ना भाई तो ए और एफ यहां पर आ सकते हैं तीन दो पांच पिर एफ और यहां पर बन सकता है बी डी के बगल में बैटता है और उसने बोला है कि इजी के दाएं से दूसरे संपर एजी के दाएं से दूसरे संपर अब अब कौन बच गया कि अफुक्त नहीं आया तो स्यां आजायेगा क्योंकि ऩौन कि प्रोप तो बेटे गा नहीं धाया पूं कि यह वाला इस्ट्रेक्ट्चर सभेगा इस स्थिए अब इसको कि देखवर अब एक बार कि अम ए एक ब्ल्दव दाया चोब पर कोन है तो अंतिम दायें चोवर पर C है आपको अंतिम दायें चोवर पर कौन है? C चलिए रवी अमन के पिता की बहन का पुत्र है ठीक है अमन के पिता की बहन का पुत्र है रवी विशाल दिव्या का पुत्र है जो गोरों की मा और अमन की दादी है अमन की दादी कौन है? विशाल दिव्या का पुत्र है जो गोरों की मा और अमन की दादी है गोरो की मा दिव्या दिव्या गोरो की मा और अमन की दादी है अशोक तान्या के पिता और रवी का दादा है अशोक तान्या का पिता और रवी का दादा है दिव्या अशोक की पतनी हैं होई गया गौरो की पतनी तान्या से किस प्रकार से संभूने था गौरो की पतनी तान्या की कौन हो जाएगी बताईए गौरो की पतनी तान्या की कौन हो जाएगी तो गौरो की पतनी तान्या की सिस्टर इनलो हो जाएगी गोरों की पतनी तान्या की हो जाएगी सिस्टर हैं तो गाइज मज़ा आगया आप लोगों के साथ में कॉशन्स करके एकदम आनंद की अनुगूती हो गई सभी लोग भड़ापट से बता दें कि कैसा रहा सेशन और बढ़िया तरीके से आप लोगों ने कॉशन्स किये कि नहीं देखे इस पैपर सेट को आप लोग आराम से चाहते हैं तो 20 मिट के अंदर कर सकते हैं जब आप खुद करने बैटेंगे तब आपको कोई समझाने वाला नहीं होगा आप बस कोईशन करते जाएंगे और धाड़ाधर से फोर देंगे धीरे धीरे कोईशन के लेवल बढ़ते जाएंगे कल का सेशन और भी शांदर होगा ठीके गाइस इसके अलावा आपको पता है कि कल से नया बेच भी अपना चालू हो रहा है कल से प्लस कोर्स स्टार्ट होने जारे गाइस तीन नवंबर का दिन है और बहुत ही इंपोटेंसी रखेगा पहले दिन से ही कलास में जुड़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप कलास में पहले दिन से नहीं जुड़ रहे हैं तो गाइस फिर अपन नहीं कह सकते कि आप लोग कोड लाकर आपको बैच मिल जाएगा कोड को एक साथ लिखना होता है यह मैं आपको बता दूँ डी डवली पी यू वन जी ठीक है अब इस बैच के दोस्तों खास बात यह है कि आपको बिल्कुल बैसिक से तो बैच मिलता यह साथ ही साथ आपको टैसरीज भी मिलेगी प्र सकते हैं इसके लावा एक नवंबर से दोस्तों नई चीजें चालू हुई है तो जिसको आप जोइन करेंगे नई सीरीज अपने स्कार्ट करिए अनकेडमी लर्निंग पर टाइम में रात को नो बजे का और कल से अपना यह सेशन चालू हुआ है दो मोक्ते सम लोग रात को डिसकस करते हैं नो बजे और दस बजे तो इसे आप देखना बिल्कुल ना भूर हैं अपर्चनेटी फॉर ओल लेंस तो रिपोर्ट एनी अनप्रोप्राइट कंटें इन दी वीडियो वीडियो बीपस्ट वन तो रिपोर्ट अ पर्टिकुलर एशू तो प्लैम योर प्रा लावा दोस्तों आप लोग जो है आनकेडमी पर नए हैं तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन प्रेस कर लें सेशन को लाइक कर दें शेयर कर दें पीडियेफ नीचे कमेंट बॉक्स में पिन कर दी जाएगी तो महां से आप लोग डाउनलोड कर लेंगे कल की पीडियफ भी दोस्तों आप लोगों ने डाउनलोड कर ली होगी मुझे पूरी उमीद है और रात की क्लास के सेशन के लिंक भी दोस्तों आपको मिल जाएंगे तो थैंक यू सो मच गाईस ऐसे हसते रहो मुस्कुराते रहो खुश रहो हैपी धन्टेरस तो all of you, bye-bye, take care, have a nice day, bye.